नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, स्वागत है आपका ITI Community के अंदर। आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही बेहतरीन अपडेट लेकर के आया हूँ। जितने भी बच्चे BLW का फॉर्म डाले थे अप्रेंटिसशिप के लिए, उनका सेकंड मेरिट लिस्ट आज जारी हो गया है। जैसा कि आप लोग अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं, देखिए इसमें कुछ चीज़ें दिया हुआ है जो कि मैं आपको समझाना चाहूँगा। ये पीडीएफ मैंने पहले से ही डाउनलोड करके रखा है। बरेका बनारस रेल कारखाना, जिसमें आप नीचे देख पा रहे हैं कि छियालीसवें बैच का ये आपका मेरिट लिस्ट निकला हुआ है। और यहाँ पे नीचे देखिए आईटीआई की प्रोविजनल परिणाम की second merit cum verification list अभ्यर्थियों की सूची। तो ये देखिए उनतीस तारीख को ये आया हुआ है, ठीक। आगे देखिए मैं दिखाता हूँ ये फॉर्म कब आया था। छब्बीस दस दो हज़ार तेईस को फॉर्म आया था, जिसका कि फर्स्ट मेरिट लिस्ट एक महीने पहले आ चुका है। बच्चे ज्वाइन भी किए हुए हैं। मैं बनारस का ही एक्चुअली रहने वाला हूँ, तो आपको कुछ अपडेट एक्स्ट्रा दे दूँगा जिसके बारे में आपको जानना बहुत ही आवश्यक होगा। जैसे आप वहाँ पे कैसे रुकेंगे, कैसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराएँगे, कहाँ पे आपको कराना पड़ेगा, क्या-क्या चीज़ें लगेंगी, ये सारी चीज़ें मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो पॉइंट टू पॉइंट आप चीज़ों को समझते चलिए और वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा, ये आपसे रिक्वेस्ट है। क्योंकि यदि आप कोई भी चीज़ आगे पीछे कर देंगे या फिर स्पीड बढ़ा करके देखेंगे तो काफ़ी चीज़ें स्किप हो सकती हैं आपके साथ। तो यदि आप आईटीआई के साथ अप्रेंटिसशिप करने में इतना इंटरेस्टेड हैं, फॉर्म अप्लाई किए हैं, तो मैं अवश्य ही आप लोगों को गाइड करना चाहूँगा और आप लोग ध्यानपूर्वक ज़रूर सुनिएगा। देखिए इसमें दिया गया है कि बरेका की तरफ से फर्स्ट मेरिट लिस्ट ऑलरेडी आ चुका है, बच्चे ज्वाइन भी कर चुके हैं। इलेक्ट्रीशियन में लगभग चौदह बच्चे ज्वाइन किए हुए हैं, जिसमें से कि इकहत्तर सीट था, तो इकहत्तर सीट में से चौदह बच्चे ज्वाइन किए हैं, बाकी सीट अभी बची हुई हैं। तो आपको ये लिस्ट मिल जाएगा। इस, इस लिस्ट के अंदर आप देखिए आईटीआई फिटर ट्रेड में एक से तिरसठ क्रम के बच्चों को छः तारीख को बुलाया है, ठीक। जबकि पेंटर के बच्चों को आप देखेंगे तो सात तारीख को बुलाया गया है, एक से चार और एक से दो के बीच में, ठीक है। ये यहाँ पे मेरिट लिस्ट का दिया हुआ है कि कितने संख्या के बीच में बुलाया गया है, ये चीज़ यहाँ दी हुई है, और किस डेट को जाना है ये यहाँ दिया हुआ है, ठीक। तो आप अपना ट्रेड देख लीजिए। आईटीआई फिटर को छः तारीख को जाना है, आईटीआई पेंटर को सात को जाना है, मशीनिस्ट को आठ को जाना है, इलेक्ट्रीशियन वालों को नौ तारीख को जाना है और अगले महीने में जाना है। नॉन आईटीआई वालों को आपको दस तारीख को बुलाया गया है, ठीक। तो यहाँ पे आगे हम बढ़ते हैं।
देखिए ये सारी चीज़ें आप पढ़ लीजिएगा अपने सेटिस्फैक्शन के लिए। बाकी मैं आपको मेन पॉइंट बताता हूँ और आपको एक एक चीज़ मैं डिटेल में बताऊँगा कि क्या चीज़ है और क्या आपको ले कर के जाना है। देखिए यहाँ पे ये Merit List दिया हुआ है। ये देखिए सेकंड Merit List है आईटीआई वालों का। आप जानते हैं कि आईटीआई और नॉन आईटीआई दोनों चलता है यहाँ पे। तो आईटीआई वालों का देख लीजिए, फिटर में अट्ठासी दशमलव तिरासी है, ईडब्ल्यूएस में चौरासी दशमलव तिरासी है, ओबीसी में सत्तासी है, एससी एसटी आप सारे लोग अपना देख लीजिएगा कि क्या है। कारपेंटर में देखिए पचासी दशमलव आठ यू आर में गया है, जनरल का है ये, पेंटर का जनरल का है छिहत्तर और मशीनिस्ट का है चौरासी दशमलव छः, वेल्डर का है तिरासी, इलेक्ट्रीशियन में पंचानवे है जनरल का, ईडब्ल्यूएस का नब्बे दशमलव छः है, ओबीसी का इक्यानवे दशमलव दो है और एससी का तिरानवे दशमलव आठ तीन है। तो इसी तरीके से आपको Merit List देखने को मिल रहा है। आप देख लीजिएगा कि इससे ऊपर यदि आपका परसेंटेज है तो भी आप सिलेक्टेड हैं, और यदि इतना है, मतलब यदि पंचानवे है जनरल में इलेक्ट्रीशियन का, तो यदि आप पंचानवे हैं या पंचानवे के ऊपर हैं तो आप सिलेक्ट हैं। ठीक है, तो इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। और नॉन आईटीआई वालों का मैं बता दूं, नॉन आईटीआई में अभी भी पिछली बार भी हंड्रेड परसेंट था, इस बार भी देखिए अनरिजर्व का ये सौ परसेंट ही है। यहाँ पे नॉन आईटीआई में भी ईडब्ल्यूएस नाइन्टी एट है, ओबीसी हंड्रेड है, एससी हंड्रेड है, एसटी नाइन्टी फाइव है। आपको और चीज़ें दिखाता हूँ। नीचे जब आप जाएंगे तो देखेंगे ये लिस्ट है, second provisional merit list cum verification list for act apprenticeship forty six batch BLW BSB non ITI student के लिए है। तो ये यहाँ पे आप लोग अपना देख लीजिएगा कि आप लोगों का Merit List में नाम है या नहीं है, और जिन बच्चों का नाम होगा वो ऊपर अपने संख्या के अकॉर्डिंग जैसे दिया हुआ है एक से चार तक या एक से छिहत्तर तक, तो उसी के अकॉर्डिंग अपने डेट को सामने देख करके जाएंगे आप लोग। ठीक है, ये मशीनिस्ट का है। इसी तरीके सारे ट्रेड का आपको लिस्ट मिल जाएगा। ये लिस्ट आप कैसे डाउनलोड करिएगा, सबसे पहले ये मैं बता देता हूँ। यहाँ से सबसे पहले आप गूगल पे जाएंगे, गूगल को क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लीजिए। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद आप यहाँ पे BLW डालिए। ठीक, यहाँ पे BLW सर्च करिए। BLW जैसे ही आप सर्च करेंगे सबसे पहला वेबसाइट आएगा BLW ऑफिशियल वेबसाइट, इसको ओपन करिएगा। ओपन करने के बाद आप देखेंगे सबसे पहले न्यूज और अनाउंसमेंट के नीचे आप देख रहे हैं कि ये चलता हुआ आ रहा है। इसमें provisional second merit list cum verification list for forty six I T I and non I T I act apprenticeship year, ये जो चल रहा है इसी के ऊपर आप टैप करेंगे तो आपको ये देखिए, मैंने ऑलरेडी डाउनलोड कर रखा है आपको दिखाने के लिए पहले, इसलिए ये दिखा रहा है ऐसा कुछ। यदि आप नहीं डाउनलोड किए होंगे तो एक बार डाउनलोड करके आप लोग अपना Merit List चेक कर लीजिएगा। और यदि आपका नाम होगा तो आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि सर मेरा नाम है और मेरा इतना परसेंटेज है, ताकि अन्य बच्चों को थर्ड Merit List में पता चल सके कि थर्ड Merit List आएगा तो कितना बनेगा merit near about. First merit वाले तो ज्वाइन कर चुके हैं, सेकंड आप लोग हैं। और मैं आपको बताऊंगा कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कराते समय जब भी आपको बुलाया जाएगा, जितनी भी चीज़ें आपको फॉर्म भरने के टाइम पे लगा हुआ है वो सारी चीज़ें आपको मांगेंगे, तो इतना आप ध्यान रखिएगा। वो सारी चीज़ें आप लेकर के जाइएगा, जैसे टेंथ का मार्कशीट हो गया, अपना कास्ट सर्टिफिकेट हो गया, फिर उसके बाद आपका फ़ोटो हो गया, आधार कार्ड हो गया, पैन कार्ड हो गया, ये सारी चीज़ें आपको ले जानी पड़ेंगी। और जो भी चीज़ें वहाँ पे एक फॉर्म मिलेगा वहाँ पे फिलअप करना होगा, आपका आईडी जनरेट होगा, उसके अकॉर्डिंग सारी चीज़ें लगेंगी और वहाँ पे एक टीचर होंगे जो कि गाइड करेंगे। आपको सबसे पहले बता दूं कि मैं बनारस का हूं और बनारस में आपको ये ट्रेनिंग करने को ही मिलता है हमेशा। एक बिल्डिंग है BLW के अंदर, उसका नाम है TTC, TTC technical training centre. यहीं पे आपको ट्रेनिंग कराया जाता है, जहाँ पे आपको थ्योरेटिकल और प्रैक्टिकल क्लासरूम के अंदर वर्कशॉप में आपको सिखाया जाता है, बताया जाता है। ये आपकी एक साल की ट्रेनिंग है और आपको बनारस सिटी घूमने का भी मौका मिला है, वहाँ पे पढ़ने का भी मौका मिला है। यदि आप किसी अदर स्टेट से हैं तो आए डेफिनेटली आप बनारस में आइए, एक अच्छा माहौल है। BHU जानते हैं, बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, गंगा घाट है, काफ़ी सारी चीज़ें हैं आपको एक्सप्लोर करने के लिए मिलेगा काफ़ी चीज़ें। और BLW अपने आप में एक रेप्यूटेड इंस्टीट्यूट है, जिसके अंदर कारखाने के अंदर आपको देखने को इंजन बनता मिलेगा और भी बहुत सारी वर्कशॉप में काम होते हुए आपको चीज़ें देखने को मिलेंगी और आपको सीखने का अवसर मिलेगा। नॉन ITI वाले बच्चों का तो इस बार स्टाइपेंड थोड़ा कम है, मतलब सात हज़ार साढ़े सात हज़ार के ही अराउंड है। पहले ITI करने के बाद, अप्रेंटिसशिप करने के बाद आपको गवर्नमेंट रख लेती थी उस इंस्टीट्यूट के अंदर जहाँ पे आप अप्रेंटिसशिप करते थे, लेकिन ये रूल हट जाने की वजह से आपको जीएम पावर के तहत रखा नहीं जाता है रेलवे में। और दूसरा चीज़ ये है कि आपको ग्रुप डी के अंदर ट्वेंटी परसेंट वही जो छूट मिलता है वो चीज़ आप गेन कर पाइएगा यदि एक साल की ट्रेनिंग कंप्लीट करते हैं तो। कुछ इस तरीके की भाषा होती है वहाँ पे, जैसे कुछ टीचर्स आपको कुछ बोल देते हैं कुछ उठाने के लिए, करने के लिए, तो आप नाराज़ ना होइए। जो भी चीज़ें हैं टीचर के साथ करते रहिए, थोड़ा कोऑपरेट करेंगे सारी चीज़ें हो जाएंगी और आपको अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट लास्ट में मिल जाएगा। ज़्यादा कुछ होता नहीं है, आप टेंशन मत लीजिएगा। यदि आप तैयारी करने वाले स्टूडेंट हैं तो डेफिनेटली आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। थोड़ा सा स्टार्टिंग में आप जानते हैं कहीं नई जगह आप जाते हैं तो आपको थोड़ा सा एडजस्ट होने में टाइम लगता है, लेकिन फिर बाद में आप जब एडजस्ट हो जाते हैं, उस माहौल में ढल जाते हैं, तो फिर उसके बाद आराम से आप सर्वाइव कर जाते हैं। ठीक, ये इतना पॉइंट है। आपको यदि कोई डाउट होगा इस वीडियो से रिलेटेड, जैसे जो मैंने पॉइंट दिखा रखे हैं, समझाने की कोशिश की है, उससे रिलेटेड यदि आपको कोई डाउट है तो ज़रूर कमेंट करिएगा, मैं आपका रिप्लाई करूंगा। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ जिन्होंने BLW का फॉर्म भरा था और उनको Merit List का इंतज़ार था। ठीक है, BLW एक बहुत ही अच्छी संस्था है अप्रेंटिसशिप करने के लिए। ये वहाँ के टीचर्स बहुत ही कोऑपरेटिव हैं, आपका साथ देते हैं, नई चीज़ें सिखाते हैं, चाहे प्रैक्टिकल सेक्शन हो या फिर थ्योरेटिकल चीज़ें हों, आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाया बताया जाता है। वहाँ मैं जा कर के ऑलरेडी वो TTC सेंटर घूम चुका हूँ और मेरा अच्छा अनुभव रहा है। तो मैं चाहूँगा कि आप लोग वहाँ डेफिनेटली आइए, ज्वाइन करिए, एक साल का अप्रेंटिसशिप करिए और आराम से उस चीज़ को गेन कर पाइए जो अपने लाइफ में एक अचीवमेंट के रूप में देखिएगा। Thank you very much video देखने के लिए।